नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों शास्त्रों के अनूसर दिपावली पर घर पर कुछ पक्षियों का आना बहुती शुब होता है इन पक्षियों के आगमन से हमें ये संकेत मिलते हैं कि घर पर मालक्ष्मी का आगमन हुआ है इन में से कुछ पक्षी मालक्ष्मी के वहन के रूप में जाने जाते हैं तो कुछ पक्षी पहुत ही शुप संके देने वाले माने गए हैं यदि आपके घर पर ये पक्षी आते हैं तो उन्हें भूल से भी दुरलक्ष ना करें इन पक्षों के घर पर आने पर आपको शुप संके तो मिलते ही हैं साथी आपको कुछ उपाई करने चाहे ताकि आपको धन की प्राप्ती हो और मा लक्षमी का आश्रिवात प्राप्त हो इन पक्षियों के विश्य में जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखे और उनसे जुड़े उपाय अवश्य करें ये साधरन से उपाय आपके किस्मत को चमका सकते हैं और आपके भागय में शुब परिवर्तन ला सकते हैं दिपाबली शब्द की उत्पति संस्कृत के दो शब्दों से हुई है दीप अर्थार्थ दिया और आवली अर्थार्थ शंकला दिवाली का अर्थ होता है कि दीपों की संख्या माना चाता है कि दिपाबली के दिन आयुध्या के राजा भगवान श्री राम अपने 14 वर्ष क की रोशनी से जगमगा उठी तब से आज तक सभी भारती प्रतिवर्ष ये पर्व हर्ष उलास से मनाते हैं हम भारतियों का विश्वास है कि सत्य की सदा जीत होती है जूट का हमीशा नाश होता है दिपाबली के समय में हमें प्रकरती में कई पहत्पूर बदलाब देखने को मिलते हैं यही प्रकरती हमें अनेक छोटी छोटी बातों के संकेत देती है ये संकेत आपके भविशे से जुड़े भी हो सकते हैं ये आपके जीवन में घटित होने वाली अच्छी और बुरी सभी घटनाओं की जानकारी देते हैं यदि हम उन संकेतों को समझ जाते हैं तो यह हमारे लिए बहुती अच्छी बात होती है लेकिन कभी-कभी हम इन संकेतों को समझ नहीं पाते हैं या फिर नजर अंदास कर देते हैं जिससे हमें उसके शुब वल प्राप्त नहीं होते हैं आज हम देखेंगे कि कुछ विशेश पक्षों के बारे में हमें कौन से स संकेत प्राप्त होते हैं और उन संकेतों का क्या अर्थ होता है चलिए जान लेते हैं दिवाली पर विवित पक्षों के घर पर आने से कौन से संकेत मिलते हैं साती हम बात करेंगे एक ऐसे खास पक्षी के बारे में जिसका दिवाली में घर पर आना बहुती शुब माना गय वह पक्षी शाक्षात मा लक्षमी का वहान ही है अगर यह है पक्षी दिवाली में आपके घर पर आकर तीन संकेत देता है तो समझ चाहिए कि आपकी दुखों का अंध होने वाला है आपका अच्छा समय शुरू होने जा रहा है आपके जीवन में धन से जुड़ी चितनी भी समस्याइं है वह सभी समाप्थ हो जाएंगी तो चलिए जान लेते हैं दिवाली में घर पर पक्षी आने से कौन से संकेत मिलते हैं सबसे पहला पक्षी है कोवा दोस्तों कोवा एक ऐसा पक्षी है जो किसी को भी प्रिय नहीं होता है कोवे की करकश आवाज भी किसी को अच जोगुन माना जाता है। उस स्थान पर जरूर कोई बड़ी विप्ता या संकट आने वाला है। इसके विप्रिति यदि दिवाली में कोवा मुँ में मास का टुकड़ा लिये दिखाई दे या पानी से भरे पातर पर बैठा दिखाई दे तो ये शुब संकेत होता है। और कि मुकुट में मोर का पंक धारण करते हैं जिस कारण से ये पक्षी सभी के लिए पूझनी है। यदि दिवाली पर आपके घर पर कहीं से मोर आकर बैठ चाता है तो इसे शुब संकेत समझना चाहिए। साथी मोर के घर पर आने से उस घर का विकास होता है। उस घर के शत्रो मिल सकती है। तीसरा पक्षी है 편 सीती साधी और डर्पोपक्षी होती है वह जल्दी किसी के करीब नहीं आती है लेकिन यदि चिडिया आपके आस्पास ये आपके घर में बीना किसे डर के आने जाने लगे तो समझे कि आपके घर में बहुत शुप और सकारात्मक उर्जा का संचार है ऐसे घर में रहना बहुत ही शुब होता है यदि दिपावली में बहुत सारी चिडिया आपके घर की चट पर या बालकनी में आकर चहचाने लगे तो समझे कि आपके घर में कोई बहुत बड़ा शुब प्रसंग होने वाला है कोई खास समाचार मिलने वाला है किसी विशेश कारे में सफलता मिलने वाली है चौथा पक्षी है उल्लू दोस्तों उल्लू के विशे में कई ऐसी बाते और मान्यता है है जो आज भी उसे शुब और अशुब के बीच में उल्जाए रखती है कई लोग उल्लू को अत्यंत शुब मानते हैं तो कुछ लोग ऐसी भी हैं जो उल्लू को अशुब समझते हैं दोस्तों उल्लू देख निशाचर पक्षी है जो रात में जागता है और दिन में सोता है असल में उल्लू का शरीर रचना और उसकी आवाज ऐसी होती है कि कोई भी उससे देखकर डर जाए शायद इसी कारण से इसे देखना अपशकुन माना जाता है उल्लू के मूँ से निकलने वाली द्वनीर रात की शांत वातवरन को डराबना बनाती है उल्लू की आखे बड़ी और बेहत डराबनी और इंसानों की तरह सामने की ओर होती है कान भी बड़े होते हैं, चहरा बदाम के अकार का होता है उल्लू अपनी गर्दन और आखों को चार और घुमा सकता है भ्यानक दिखने वाले इस पक्षी की आवाज भी बहुत भ्यानक होती है ये हमीशा रात में ही चिलाते हैं और अपना शिकार करते हैं इसलिए इसके भ्यानक रूप के कारण पुराने लोग इसे अशुब मानते हैं लेकिन दोस्तों पुरानों में वणिते कथा के अनुसार लक्षमी जी जब स्वर्ग से धर्दी पर आ रही थी उन्हें सबसे पहले प्राणियों में उल्लू ही दिखा था क्योंकि वे रात का समय था तो प्राणियों में उल्लू ही ऐसा था जो जाग रहा था इसलिए उन्होंने उसी को अपना वहन बना लिया इसलिए दिबावली के समय उल्लू का दिखना या उसकी आवाज सुनाई देना अक्तिन शुब माना जाता है पश्चिम मंगाल असम और ओडिशा में तो लक्षमी जी के साथ साथ उनके वहन उल्लू की भी पूजा करने का रिवास है कई जगों पर माना जाता है कि यदि किसी भी गर्वती महिला को उल्लू दिख जाता है तो ये शुब संकेत है और यदि उसे उल्लू छू ले तो उसकी होने वाली संतान सोभागेशाली होती है इसी प्रकार उल्लू यदि किसी रोगी को छू कर चला जाता है तो उसका गनभीर रोग भी ठीक हो जाता है यदि कुछ अवश्यक कारे जैसे नोकरी परीक्षा आदी के लिए जा रहे हैं और उल्लू दिख जाये तो ये भी शुब संकेत माना जाता है सुबह सुबह यदि उल्लू दिखाई दे या उसकी आवाज सुनाई दे तो यह धन प्राप्ति का संकेत है इसलिए उल्लू को या उसकी आवाज को कभी भी नजरनदास नहीं करना चाहिए उल्लू के आखों में आखे डाल कर देखना या उससे नजरे मिलाना या फिर मिल जाना यू तो मुश्किल घाम है फिर भी यदि ऐसा होता है तो ये अतिन्द शुब होता है समझ लेज़े कि आपर धन की वर्शा होने वाली है इसी परकार से कुछ लोग उल्लू को दिखना या उसकी आवाज सुनाई दे जाने को अपशकुन मानते है क्योंकि उल्लू की आखों की विशेशता होती है कि वह एक ही समय पर एक आख से एक दिशा में तथा दूसरी आख से दूसरी दिशा में देख सकता है इसलिए ये कहा जाता है कि उल्लू यदि दाई और देखकर बोलता है तो यह अशुब होता है जबकि बाई और देखकर बोलता है तो इसे शुब माना जाता है कहते हैं कि उल्लू जिस घर पर बैट जाता है वह घर भी जल्दी ही बैट जाता है इसी घर पर उल्लू का लगातर बैटना ये रोना उस घर और उसमें रहने वाले लोकों के लिए एक अप्शकुन का संकेत माना जाता है साती वह धन, हनी या मृत्तु का भी अंदेशा रहता है वैसे देखा जाए तो शुप और अशुप की बैस में उलजा यह पक्षिब बहुत शानत होता है किसानों के लिए तो यह वर्दान ही होता है यह चुओ और इसी तरह के जानवरों का शिकार करता है फुसलों को नुकसान पहुचाता है परन्तु अभी है भी संक्या काम होती जा रही है तंत्र साधना में और विशेशकर दिवाली के अफसर पर लक्षमी जी को प्रसंद करने के लिए पड़ी संक्या में इनकी बली दी जाती है इनके नाखून, बाल और पंकों को तांत्री करियाओं में उपयोग किया जाता है परन्तु ऐसी लोग ये नहीं समझते कि उल्लू तो स्वेर मालक्षमी जी का ही वहान है उसे मार कर तो मालक्षमी कभी प्रसंद नहीं हो सकती इसलिए यदि आप भी उल्लू के पंक्या नाखून खरीते हैं तो ऐसी भूल कभी ना करें तो दोस्तो इस प्रकास से शास्त्रों में इन खास पक्षियों के बारे में बताया गया है क्या आपके भी घर पर ऐसे पक्षि आते हैं दोस्तो उम्मीद है आपको यह जानकर यह अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक को ज़रू करें कमेंट में जैमालक्षमी अवश्य लेकें साथी चैनल को सब्सक्राइब करें आप सभी का धन्यवाद